हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Inner Peace में। आज हम अपने इस वीडियो UK H 5 में HISTORY OF UTTARAKHAND के अंदर आपको बताने जा रहे हैं गढ़वाल का पवार राजवंश। दोस्तों बात करें तो अब तक के वीडियोज़ में हमने अपने टोटल ऐतिहासिक काल को तीन भागों में बांटा था, प्राचीन काल, मध्यकाल और आधुनिक काल। प्राचीन काल को हम कंप्लीट कर चुके हैं और मध्यकाल में भी कत्यूरी और चंद राजवंश को हम अपने पुराने वीडियोज़ में कंप्लीट कर चुके हैं। और आज के वीडियो में हम गढ़वाल के पवार राजवंश की बात करने जा रहे हैं। अगर आपने मेरे पुराने वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो पहले आप उन वीडियोज़ को देख लीजिए मेरे चैनल Inner Peace में, फिर आके आप बात करते हैं हम गढ़वाल के पवार राजवंश की। गढ़वाल का पवार राजवंश। दोस्तों बात करते हैं तो नौवीं शताब्दी के आसपास जो गढ़वाल का क्षेत्र था वो चौवन गढ़ों में बट गया था। गढ़ अगर इसे कहा जाए तो गढ़ का अगर मीनिंग देखा जाए तो वो एक किले जैसा है। होता क्या था कि छोटे-छोटे से राज्य थे, तो इन राज्यों में सेना, शक्तिशाली सेनाओं का तो अभाव था, तो इन्होंने क्या किया, अपने किले या गढ़ बना लिए। इन नाम पर ही चौवन गढ़ बन गए और इनमें सबसे शक्तिशाली गढ़ था चांदपुर गढ़, और जिसका राजा था भानु प्रताप। दोस्तों चांदपुर गढ़ जो है आज का चमोली है, जो कि गढ़वाल का एक डिस्ट्रिक्ट है चमोली। तो अब होता यह है सन आठ सौ सतासी ईस्वी, जो पहला आ, सन आपके सामने आता है वो है आठ सौ सतासी। तो गुजरात के थार का शासक था कनकपाल, बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है कनकपाल। वो आता है गढ़वाल में तीर्थाटन पे। जब वो तीर्थाटन मतलब तीर्थ स्थान करने आता है तो होता क्या है दोस्तों, उससे पहले चलते हैं हम अपने नेक्स्ट स्लाइड में। तो ये वो चांदपुर गढ़ जिसे हम चमोली भी कहते हैं, इस स्थान पे ही जो सबसे पहले जो होते हैं गुजरात के शासक कनकपाल आते हैं तीर्थाटन के लिए। अब क्या होता है, जो वहाँ के राजा थे भानु प्रताप, मैंने बताया था भानु प्रताप, उनका बहुत स्वागत करते हैं और अपनी पुत्री का विवाह कनकपाल राजा से कर देते हैं। और यही कनकपाल राजा जो बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, सन आठ सौ अट्ठासी ईस्वी में चांदपुरगढ़ में पवार या परमार राजवंश की स्थापना करते हैं। आइए पिछली स्लाइड में देखते हैं। इसी स्थान पर चांदपुरगढ़ या चमोली में पवार या परमार राजवंश की स्थापना हो जाती है सन आठ सौ अट्ठासी में। तो इस सन याद करना बहुत सरल है, ट्रिपल एट। अब बात करते हैं आगे, तो सन आठ सौ अट्ठासी से उन्नीस सौ उनचास तक लगभग ग्यारह सौ साल का अगर आप ये इतिहास देखें, हज़ार से ग्यारह सौ साल, इनके टोटल साठ ही राजा हुए। अपार्ट फ्रॉम it आगे बढ़ते हैं तो इनिशियली देखें तो दोस्तों दस सौ तीस के आस आसपास तक कार्तिकेयपुर राजा भी कुमाऊँ सॉरी उत्तराखंड में राज कर रहे हैं। तो ये राजा तो जो हमारे पवार राजा थे ये कार्तिकेयपुर राजाओं के सामंत थे। लेकिन इलेवेंथ सेंचुरी में जब कार्तिकेयपुर राजा कमज़ोर हो जाते हैं तो इन्होंने अपने आप को एक स्वतंत्र शक्ति के रूप में स्थापित कर लिया, मतलब इंडिपेंडेंट शासक हो जाते हैं। इनके टोटल सात शासकों को हम पढ़ेंगे। वैसे तो साठ ही शासक हुए हैं, लेकिन जो सात इंपॉर्टेंट शासक हैं जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं उन्हें हम पढ़ेंगे। तो अब तक के लिए अगर देखें तो हमने भानु प्रताप को देखा और उसके बाद राजा कनकपाल को देखा। राजा कनकपाल ने ही पवार राजवंश की नींव रखी है। तो दोस्तों चलिए देखते हैं राजा अजयपाल।
सीधे आठ सौ अट्ठासी से उठ के हम चलते हैं पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में। किसी भी राजा का अगर आप ऐतिहासिक युग में देखें तो एक ही पर्पज होता था, अपने राज्य की सीमाओं की सुरक्षा करना और अपने राज्य का की सीमाओं का एक्सपेंशन या विस्तार करना। तो ये काम जो था सक्सेसफुल हुए राजा अजयपाल। इन्होंने अपने लघु राज्य की को विशाल राज्य में बदलने के लिए जितने भी गणपति थे गढ़वाल के सबको जीत लिया। अब ऑब्वियस सी बात है, जब आप अपना एरिया बढ़ाएंगे तो आपको अपनी राजधानी को भी चेंज करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि एरिया बढ़ने से आपको प्रशासनिक कंट्रोल बनाने के लिए सूटेबल जगह पे जाना पड़ेगा। ऐसा हमने चंद राजाओं के समय में भी देखा, उन्होंने क्या किया था, चंपावत से अपनी राजधानी अल्मोड़ा शिफ्ट की थी। ऐसा अंग्रेजों के बारे में भी हम बाद में देखेंगे और भी शासकों में देखेंगे। तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया, सबसे पहले चमोली से जो जो भी अपनी जो राजधानी इनकी थी, चांदपुरगढ़ कह लीजिए आप इसको, ठीक है, चांदपुरगढ़ से इन्होंने राजधानी देवलगढ़ स्थापित की और बाद में पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी में इन्होंने श्रीनगर में अपनी राजधानी स्थापित की। और अब बात करते हैं तो ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं एक्सपेंशन के नाम से राजा अजयपाल, ठीक है, पंद्रह सौ उन्नीस तक का मैं इनका एरा दिखा रहा हूँ टोटल। अब आगे बात बढ़ते हैं तो शाह उपाधि, अभी तक के मैंने जितने भी आपको डिस्कशंस बताए यहाँ पर कहीं पर भी इनके नाम के आगे शाह नहीं आ रहा है, बट गढ़वाल के शासक तो शाह लगा रहे हैं अपने आगे, तो मानवेंद्र शाह जैसे लास्ट शासक थे, तो इन्हें शाह उपाधि दी किसने? तो पता चलता है कि लोधी वंश के शासक बहलोल लोधी ने, लो, लोधी वंश के शासक बहलोल लोधी ने इनको शाह की उपाधि से नवाजा था। और सबसे पहले जिस व्यक्ति ने, जिस राजा ने शाह उपाधि ली वो थे बलभद्र शाह, और फिर 1949 तक ये परंपरा चलती रही। तो ये भी बात होगी दूसरी। अब तीसरी बात आती है नागकटी रानी महाराती महारानी कर्णावती। UK PCS में इनसे दो बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है अभी तक। तो इश्यू ये हुआ कि 1636 ईस्वी में, 1636 ईस्वी में मुगल सेनापति नवाजत खान ने गढ़वाल पर हमला कर दिया। अब जब गढ़वाल पर हमला कर दिया तो उसमें गढ़वाल की या पंवार राजवंश की जो संरक्षिका थी वो थी महारानी कर्णावती। तो इन्होंने बड़ी सूझबूझ से क्या किया, मुगल सैनिक को पकड़ा, उनके नाक कटवा दिए, तब से इनका नाम नाक कटी रानी हो गया। तो इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस में आ सकता है, याद कीजिएगा, महारानी कर्णावती या नाक कटी रानी। आगे बढ़ते हुए अब होता क्या, गोरखा आक्रमण की बात करते हैं गढ़वाल पे। तो मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि चंद राजाओं पर सत्रह सौ नब्बे ईस्वी पर अल्मोड़ा में गोरखा युद्ध जीत जाते हैं और जो कुमाऊं एरिया है वो गोरखाओं के अंदर चला जाता है। तो वो भी अपने एरिया का एक्सपेंशन करना चाहेंगे तो ठीक एक साल बाद सत्रह सौ इक्यानवे में कुम गोरखाओं ने गढ़वाल पर भी आक्रमण कर दिया, लेकिन यहाँ गढ़वाल में गोरखा पराजित हो गए। पराजित हुए तो शासक ने उनसे संधि करवाई। संधि के दो पॉइंट्स थे। पहली बात तो हर साल गोरखा पच्चीस हज़ार रुपये का वार्षिक कर देंगे गढ़वाल के राजा को, और दूसरी बात उन्होंने यह शर्त मानी, वचन दिया कि वो दोबारा कभी गढ़वाल पर आक्रमण नहीं करेंगे। लेकिन हुआ क्या, सन सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में संधि हुई और अठारह सौ तीन ईस्वी में गढ़वाल में भयंकर भूकंप भूकंप आया। जब भूकंप आया वो रहा था तो वहाँ पे त्रासदी फैल गई। तो इसका फ़ायदा उठाया किसने, सीधे सीधे इसका फ़ायदा उठाया अमर सिंह थापा और हस्तीदल चौतरिया ने। इन दोनों के नेतृत्व में ही गोरखाओं ने गढ़वाल पर आक्रमण कर दिया। इंपॉर्टेंट नाम है अमर सिंह थापा और हस्तीदल चौतरिया। और उसमें जो शासक थे गढ़वाल के वो थे राजा प्रद्युम्न शाह। तो इन्होंने काफ़ी मदद के साथ, लोगों की मदद के साथ जो है अपनी सेना को एक किया और 1804 ईस्वी में देहरादून के खुड़बुड़ा के मैदान में, ये याद कीजिएगा, देहरादून के खुड़बुड़ा के मैदान में एक निर्णायक युद्ध लड़ा, लेकिन राजा प्रद्युम्न शाह इसमें वीरगति को प्राप्त हुए और गढ़वाल जो है गोरखाओं के अधीन हो गया 1804 में। अब होता क्या है, तो जब भी ऐसा कुछ होगा तो राजा के जो बेटे हैं वो चाहेंगे कि अपने शास-, अपने जो भी डायनेस्टी का जो भी राज्य है उसे वापस लें। तो राजा के जो पुत्र थे सुदर्शन शाह ने अंग्रेजी गवर्नर लॉर्ड हेस्टिंग्स से मदद मांगी और उनकी मदद से 1815 में उन्होंने गढ़वाल को गोरखाओं से स्वतंत्र करा लिया। लेकिन कभी भी, कभी भी अगर आप देखें तो अंग्रेजों ने किसी की मदद ऐसे ही नहीं की। अंग्रेजों ने हमेशा से फ़ायदा उठाना चाहा। तो अंग्रेजों ने कहा कि भाई युद्ध व्यय के रूप में आपने 7 लाख रुपए मुझे देने थे, आपने तो मुझे दिए नहीं। तो आ, अंग्रेजों ने कहा आपने युद्ध व्यय नहीं दिया, तो गढ़वाल के पूर्वी भाग का आधा राज्य उन्होंने गढ़वाल के राजा या पवार राजा सुदर्शन शाह से ले लिया। विवश होकर सुदर्शन शाह ने 1815 में अपनी राजधानी श्रीनगर से टेहरी शिफ्ट कर दी। ये टेहरी गढ़वाल वही है जहाँ तक इनके वंशज 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास तक राज करते रहे, वो सिमट गया उनका राज्य। तो देखते हैं, तो ये वो टेहरी गढ़वाल है जहाँ पे जाके रहने लगे और 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास तक वहीं रहे। और उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में भारत में विलय के बाद टेहरी राज्य को उत्तर प्रदेश का एक जिला बना दिया गया। ये स्टोरी थी। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं, तो PAWAR DYNASTY के समय में काव्य सृजन कितना हुआ, क्वेश्चन पेपर में कभी डिस्क्रिप्टिव आ जाता है तो थोड़ा बहुत क्वेश्चंस हम इसे भी पढ़ लेते हैं, इन्हें याद करने की कोशिश करेंगे। देखिए मैंने केवल 3 का नाम लिखा है, आप तीनों को ध्यान से याद कीजिए, कुछ कुछ मैं याद करा लूँगा। तो इस काल में मनोदय काव्य बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्यों होता है भी बताऊंगा। और सुदर्शनोदय, राजा सुदर्शन थे तो सुदर्शनोदय और गढ़ राजो वंश आदि अनेक काव्य लिखे गए। आप 3 याद कीजिए, मनोदय काव्य, सुदर्शनोदय काव्य और गढ़ राजो वंश काव्य लिखे गए। इसमें अगर कभी प्री में क्वेश्चन आ सकता है कि सबसे प्राचीन काव्य कौन सा था, तो मनोदय काव्य था। काव्य सृजन के बारे में बात हो गई। अब बात करते हैं गढ़वाल के प्रमुख शासनों, शासकों की एक रिकैप ले लेते हैं एक साथ। मैं 7 शासकों को बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले राजा कनकपाल। राजा कनकपाल वही राजा थे जो 888 ईस्वी में तीर्थाटन पे यहाँ पे आते हैं और यहीं पे शादी कर लेते हैं और शादी करने के बाद 888 ईस्वी में चांदपुरगढ़ में परमार राजवंश की नींव रखते हैं। दूसरे बलभद्र शाह थे, इन्होंने सबसे पहले शाह की उपाधि ली और बहलोल लोदी ने इनको ये उपाधि दी थी। फिर आती है महारानी कर्ण, महारानी कर्णावती, नाकटी रानी भी इन्हें कहते हैं। 1636 ईस्वी में होता क्या है कि मुगल सेनापति नवाजत खां, नवाज, नवाज, नवजात खां, सॉरी नवजात खां यहाँ पे अटैक कर देते हैं। तो रानी कर्णावती क्या करती हैं, कि इनके सैनिकों को पकड़ के और नाक काट देती हैं उनकी, इसलिए इनका नाम नाक कटी रानी पड़ जाता है। ये संरक्षिका होती है उसमें पवार राजवंश की। आगे बढ़ते हैं प्रद्युम्न शाह। प्रद्युम्न शाह वो नाम है जो 1804 में देहरादून के पास खुड़बुड़ा के मैदान में वीरगति को प्राप्त होते हैं, बड़ा युद्ध लड़ते हैं और इसी इन्हीं की इसी समय जो होता है गढ़वाल जो होता है इनके PAWAR DYNASTY से चला जाता है, ठीक है। और फिर वापस आते हैं सुदर्शन शाह, उनके बेटे हैं जो 1815 ईस्वी में लॉर्ड हेस्टिंग्स की मदद से गढ़वाल को दोबारा गोरखाओं से जीत लेते हैं, लेकिन अंग्रेज चालाकी कर देते हैं और इनके पूर्वी भाग का आधा राज्य ले लेते हैं, जिससे इन्हें सुदर्शन शाह को विवश होकर अपनी राजधानी श्रीनगर से टेहरी स्थानांतरित करने पड़ती है। वही टेहरी जहाँ 1949 तक विलय होने तक ये रह जाते हैं। उसके बाद आते हैं छठे सर कीर्ति शाह, 1913 के आसपास इनका रहा है। अंग्रेजों ने इन्हें civil servi civil services of India CSI की उपाधि दी थी, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और लास्ट हैं मानवेंद्र शाह, ये PAWAR DYNASTY के लास्ट शासक थे, 1946 में गद्दी में बैठते हैं और उन्नीस सौ उनचास में जब टेहरी रियासत का भारत में विलय होता है। इसके लिए मैं आपको बता दूं कि जब हमारा संविधान लागू हुआ था तो उसमें जब संविधान में बात की गई थी भारत में कोई उपाधि नहीं होगी, कोई राजे महाराजा नहीं होंगे, तो इसलिए टेहरी रियासत का भी भारत में विलय हो जाता है और उन्नीस सौ उनचास में उसको उत्तर प्रदेश का एक इंडिपेंडेंट जिला बना दिया जाता है। तो मानवेंद्र शाह उसमें शासक थे। दोस्तों ये आज हमने गढ़वाल के पवार राजवंश के बारे में सब कुछ पढ़ा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे हर बार कोई ना कोई क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। तो बात करें तो ये मध्यकाल भी अब हमारा ख़त्म हो जाता है। अपने अगले वीडियो में जिसमें भी आधुनिक काल पढ़ाने जा रहा हूँ, मैं आपको गोरखा राजवंश के बारे में बताऊंगा, यू के एस सिक्स जो वीडियो है, और कुछ पुराने क्वेश्चंस को जो कि इंपॉर्टेंट हैं प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से। अभी मैं मेंस के क्वेश्चंस को नहीं बता रहा हूँ, प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है उन्हें भी मैं डिस्कस करूँगा यू के एस सिक्स में। प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे channel inner peace. Thank you, thank you for watching.